आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपसी सहमति से विवाह विच्छेद के बारे में मतलब म्यूचुअल कंसेंट से Divorce के बारे में। जो अगर हस्बैंड और वाइफ आपसी सहमति से Divorce लेना चाहते हैं तो सबसे पहले उनके मध्य एक एग्रीमेंट बनेगा, एक अनुबंध पत्र बनेगा, जिसमें कि सारी शर्तें लिखी होंगी कि Divorce के बाद कितना मेंटेनेंस दिया जाएगा वाइफ को, और जो अगर उनके बीच में बच्चा है तो उसकी किसको कस्टडी दी जाएगी, और जो और बच्चे के लिए कितना मेंटेनेंस डिसाइड होगा, इस सब के बारे में एक एग्रीमेंट साइन होगा। फिर उसके बाद वह सेक्शन तेरह बी हिंदू मैरिज एक्ट के तहत कोर्ट में आवेदन कर सकते हैं विवाह विच्छेद के लिए, Divorce के लिए। फिर कोर्ट एक डेट डिसाइड करेगा जो कि छः महीने के बाद की हो सकती है साधारणतया। इतना समय साधारणतया इसलिए दिया जाता है कि जो अगर हस्बैंड वाइफ में आपसी मनमुटाव हैं तो वो जो अगर दूर हो जाते हैं तो वो Divorce ना लें। लेकिन इसके संबंध में भी एक हाई कोर्ट की रूलिंग है जो कि अमनदीप कौर के संबंध में है, जिसमें कहा गया है कि यह छः महीने के जो समय है इसको फॉलो करने की आवश्यकता नहीं है। किस कंडीशन में? जो अगर हस्बैंड वाइफ पहले से ही काफ़ी समय से, काफ़ी वर्षों से अलग अलग रह रहे हैं तो फिर ये छः महीने की प्रोसेस को फॉलो करने की आवश्यकता नहीं है। ये रेफरेंस कोर्ट में लगा के कोर्ट आगे विदा विदाउट छः महीने का टाइम दिए आगे Divorce के लिए प्रोसीड कर सकती है। Thank you.